Hello dear students, welcome back Prashar Chemistry Classes. आपके exams के लिए chapter solution very very important है। ध्यान से वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। बेसिक कंसेप्ट का क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट्स, इसलिए आप समझेंगे तभी आपको आगे का चैप्टर पूरा सॉल्यूशन का चैप्टर समझ में आएगा। जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस की अपडेट्स आपको टाइमली मिल सके। फर्स्ट पार्ट में हमने डिस्कस किया था व्हाट इज़ सॉल्यूशन और सेकंड पार्ट में हमने सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट डिस्कस किया था। अब थर्ड पार्ट में हम जानेंगे कि व्हाट इज़ binary solution. चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। क्या होता है Binary solution? किसी भी सॉल्यूशन में एक सॉल्वेंट होता है और एक या एक से अधिक सॉल्यूट प्रेजेंट होता है। अगर सॉल्यूशन में एक सॉल्वेंट और एक ही सॉल्यूट हो तो इस तरह के सॉल्यूशन को हम कहेंगे binary solution. Bi means two, यानी कि सॉल्यूशन में सिर्फ दो ही कंपोनेंट्स प्रेजेंट होंगे। चलिए example लेते हैं शुगर सॉल्यूशन का। इसमें क्या है? इसमें वाटर है और शुगर है। Only two components are present, that is binary solution. और example देखते हैं, जैसे लाइक सॉल्ट सॉल्यूशन ले लेते हैं। जैसे इसमें भी क्या है, दो कंपोनेंट हुए, वाटर एंड सॉल्ट, तो दैट इज binary solution. इस तरह के सॉल्यूशन को हम कहेंगे Binary solution. नेक्स्ट वीडियो में यानी कि पार्ट फोर में हम जानेंगे कि सॉल्यूशन के टाइप्स क्या होते हैं। ठीक है, सॉल्यूशन की कैटेगरीज के बारे में हम जानेंगे, वो भी एग्जाम्पल्स के साथ। सो स्टूडेंट्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट्स करना ना भूलें।